नमः सिद्धेभ्यः। ॐ नमः सिद्धेभ्यः। यदर्चाभावेन प्रमुदितमना दर्दुर्यः। क्षणादाशित स्वर्गी गुणगण समृद्ध सुखनिधि। लभन्ते सद्भक्ता शिवसुख समाजं किमु तदा। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव भगवान की, भगवान महावीर स्वामी की, परम पूज्य गुरुदेव आचार्य श्री पुष्पदंत सागर जी महाराज की, अहिंसा परमो धर्म की। आवाज खोल भाई। प्यारी प्यारी भव्यात्माओं, अच्छा मंत्री जी यहीं आएंगे ना, चिल्ला क्यों रहा है? अच्छा गाड़ी हटा लो। ये होता है नेताओं के आने का प्रभाव। विचार करो। सेवा का मंदिर बन रहा है, लोग उसे तीर्थ कहते हैं जहां बहुत खूबसूरत इमारत बनती है। लोग उसे तीर्थ कहते हैं जहां किसी महापुरुष के चरण पड़ा करते हैं। लोग उसे तीर्थ मानते हैं जहां पर किसी महापुरुष का जन्म हो जाता है। लोग उसे तीर्थ मानते हैं जहां बड़े कलात्मक दीवारें होती हैं। और लोग उसे तीर्थ मानते हैं जहां किसी परमात्मा की मूर्ति स्थापित कर दी जाती है। ये तीर्थ मनुष्य ने बनाए हैं और एक तीर्थ वो होता है जिसे मनुष्य नहीं बनाता है, जिसे परमात्मा बनाता है। हमने सम्मेद शिखर बनाया, हमने गिरनार बनाया, हमने चंपापुर बनाया, हमने पावापुर बनाया। मेरे भगवान महावीर ने भी तीर्थ बनाए। उन्होंने उन्होंने एक नहीं, दो नहीं, चार तीर्थों का निर्माण किया।
तीर्थंकर जब जगत में आते हैं तो पत्थरों का तीर्थ नहीं, वो जीवंत तीर्थ बनाते हैं। भगवान महावीर ने चार तीर्थों की स्थापना की और वो तीर्थ यदि कोई है तो मुनि आरिका श्रावक श्राविका, ये चार तीर्थ भगवान महावीर के द्वारा बनाए गए। साधु संत साध्वियां और श्रावक श्राविका, ये महावीर के बनाए हुए तीर्थ हैं। और महावीर ने कहा कि मेरा अवतरण यदि होना है, मुझे धरती पर बुलाना है, तो पत्थरों के तीर्थ पर नहीं, मैं चैतन्य तीर्थों पर अवतरित हुआ करता हूं। महावीर के चार तीर्थ हैं जो आज आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। हम सब बैठ करके उन चार तीर्थों के दर्शन कर रहे हैं। यदि मनुष्य नहीं रहेगा तो मंदिरों का क्या करोगे? इंसान ही नहीं रहेगा तो मूर्तियों का क्या करोगे? आदमियत ही ना बचेगी तो फिर अध्यात्म का क्या करोगे अपने जीवन में? सबसे पहली आवश्यकता इंसान की है, सबसे पहली आवश्यकता आपकी है। कितना बात कर रहे भाई, आवाज मत करो ना, ना। या तो फिर तुम बात करो तो मैं चुप हो जाऊं। जब तुम लोग बोल रहे थे तो मैं चुप बैठा था ना, मैंने कोई डिस्टर्ब किया था क्या? तो मेरे को क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो? शांत बैठो, शांतता राखा। आ रही है थोड़ी थोड़ी मराठी। शाश्वत तीर्थ हैं ये, मनुष्यता, मानवता। तो मैं कह सकता हूं कि यहां पर जो है आयोजन हो रहा है, इसे अस्पताल मत समझो, इसे किसी रुग्णालय मत समझो। ये अस्पताल नहीं है, ये मृत जीवों में भी प्राण फूंकने वाला एक ज्ञान यज्ञ और धर्म यज्ञ का यहाँ पर कार्यक्रम हो रहा है। मन सुखी नहीं, मन अशांत है तो क्या भगवान की पूजा करोगे? तन में सुख नहीं, चैन नहीं तो किस भगवान को तलाशोगे जिंदगी में? मैं आपसे इतना ही निवेदन करता हूं, भगवान महावीर ने कहा है तन एक मंदिर है और आत्मा उसमें परमात्मा हुआ करता है। जो तन के मंदिर को पवित्र रखता है, अच्छा रखता है, स्वस्थ रखता है, उसके अंदर स्वस्थ परमात्मा का निवास हुआ करता है। अंतर इतना है, मैं आत्मा को परमात्मा बनाने का प्रयास करता हूँ और ये धारीवाल परिवार आत्मा को परमात्मा बनाने का जिम्मा हमें सौंप रखा है, लेकिन देह को देवालय बनाने का जिम्मा इन्होंने अपने जीवन में उठा रखा है। मानव सेवा करके तन को मंदिर बनाओ। अरे पत्थरों के मंदिर से परमात्मा मिले या ना मिले, यदि तन का मंदिर बन गया, देह देवालय बन गया, तो आत्मा को परमात्मा होने में फिर ज्यादा देर लगा नहीं करती। एक तन के डॉक्टर होते हैं, एक मन के डॉक्टर होते हैं। अभी अभी संचालक महोदय कह रहे थे, एक और होता है वो कलम का डॉक्टर हुआ करता है, एक मरहम का डॉक्टर होता है और एक मन का डॉक्टर हुआ करता है। आज तीनों ही यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, तीनों का दिग्दर्शन हो रहा है। मान्यवर, मैं आपसे इतना निवेदन करना चाहता हूँ कि किस्मत की पोटली कोई अपने साथ लेकर के इस धरती पर नहीं आया करता है। जन्म समय दिगंबर आया, मरते समय चदरिया ओढ़ी है। जन्म समय दिगंबर आया, मरते समय चदरिया ओढ़ी। राग देश में ऐसा भूला, देख न पाई आंख निगोड़ी। राग देश में ऐसा भूला, देख न पाया आंख निगोड़ी। क्या लाता है आदमी जब धरती पर आता है? कुछ भी लेकर के संसार में नहीं आया करता है। कौन है जो अपनी किस्मत की पोटली अपने साथ बांध करके लाता है? मान्यवर, मेरा निवेदन है, ये मत सोचो कि तकदीर कोई ऊपर से लिखकर आती है, तकदीर यहीं लिखी जाती है। एक बात याद रखना अपने जीवन में, अपने हाथों की हथेली में तकदीर की रेखा ढूंढने वालों, अपनी किस्मत की रेखा ढूंढने वालों, एक बार जरा उस पर निगाह रखना। अरे किस्मत तो उसकी भी होती है जिसके हाथ नहीं हुआ करते हैं, जिसके पैर नहीं होते हैं, किस्मत तो उनके पास भी हुआ करती है। हाथ की रेखाओं में किस्मत नहीं हुआ करती है। मैं आपसे इतना ही कहने जा रहा हूं, गरीबी कभी हमारे जीवन की मजबूरी नहीं बन सकती है, अभाव हमारे जीवन की कभी मजबूरी नहीं बन सकती है। मुझे मालूम है, ये मत सोचना कि गरीब घर में पैदा हुए हैं तो हम जीवन का विकास नहीं कर सकते हैं। मैं आपसे कह रहा हूं, कच्ची बस्ती में पैदा होने वाला बालक भी एक दिन देश का प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री बनकर के खड़ा हो जाया करता है। गरीब के घर में पैदा होने वाला एक बच्चा इमली के बीजों को बेचने वाला देश का मिसाइल मैन और राष्ट्रपति अब्दुल कलाम बनकर के खड़ा हो जाया करता है। आपको सोचना है, ये कौन से अमीरों के घर में पैदा हुए थे? धीरू भाई अंबानी पेट्रोल पंप में पेट्रोल भरा करते थे, आज दुनिया की वह पहचान बन जाया करते हैं। और एक महिला ऐसी, एक बालिका ऐसी जो गरीब के घर में पैदा होती है, जिसके पास पढ़ने के भी पैसे नहीं हुआ करते हैं, जो जिंदगी में अपनी पढ़ाई को पूरी नहीं कर पाती है, एक दिन स्कूल जाती है और वह महिला भी एक दिन ऐसा अवसर आता है इस देश की पहचान और आवाज बन जाती है, लता मंगेशकर बन करके खड़ी हो जाए। ये कौन से अमीरों के घर में पैदा हुए थे? विचार करिए, सोचिए। गरीबी किसी की बाधा नहीं बना करती है। और एक बालक चौदह वर्ष की उम्र में जिसके ऊपर से पिता का साया उठ जाया करता है, साइकिलों पर घूम घूम कर जो पैकेट बेचा करते हैं, विचार करिए, एक सामान्य घर में पैदा होने वाला एक व्यक्ति रसिक सेठ धारीवाल बन करके खड़ा हो जाता है, समाज में ब्रांड बन जाता है, देश में ब्रांड बन जाता है। विचार करिए, ये कोई बहुत संपन्न घरों में पैदा नहीं हुए थे, सामान्य घरों में पैदा होकर जीवन की ऊंचाइयों को प्राप्त करते हैं। एक बात ध्यान रखना, गरीबी बाहर नहीं, गरीबी आदमी के दिमाग में हुआ करती है। अमीरी बाहर नहीं, अमीरी आदमी के दिमाग में हुआ करती है। और एक बात याद रखना, अमीर होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मैं pulak sagar तो इतना कहता हूं, वो अमीर किस काम का जिसका दिल फकीरों का ना हो, और वो फकीर किस काम का जिसका दिल अमीरों का ना हो। ध्यान रखना, अमीरी वही है जिसका दिल फकीरों का हुआ करता है। सेठ रसिकलाल जी धारीवाल को मैंने देखा नहीं, एक बार देखा, साध्वी जी ने तो कई बार देखा, लेकिन मैं इतना कह सकता हूं कि आदमी दुनिया में भले ना रहे, दुनिया से भला चला जाए, लेकिन एक बात हमेशा अपने जीवन में स्मरण रखना, रसिक सेठ की चर्चा नहीं है, रसिक सेठ का चरित्र बोला करता है। और एक बात याद रखना, महावीर को मैंने भी नहीं देखा और तुमने भी नहीं देखा, ऋषभ देव को मैंने भी नहीं देखा, तुमने भी नहीं देखा, राम कृष्ण को हमने भी नहीं देखा और तुमने भी नहीं देखा। मगर ध्यान रखना, इन महापुरुषों की चर्चा नहीं होती, इनका चरित्र महका करता है। ध्यान रखिए, मैंने नहीं देखा सेठ को, एक बार देखा था, एक झलक, वो भी ज्यादा देर नहीं, लेकिन इतने के बाद भी उनका चरित्र आज महक रहा है। ध्यान रखिए, चर्चा चहकती है, चरित्र महका करता है। व्यक्ति का चरित्र क्या होता है, कौन याद रखता है? आपको मालूम है, मरने के बाद कोई ये पूछता है कि कितना धनवान व्यक्ति था? कोई ये पूछता है कितनी गाड़ी, कितने बंगले थे? कोई नहीं पूछा करता है। हजारों लोग दुनिया से चले जाते हैं, कोई याद नहीं करता है उनको। ध्यान रखना, मरने के बाद सदियों सदियों यदि कुछ याद रखा जाता है तो आदमी का चरित्र और आदमी का व्यवहार याद रखा जाता है। आपका चरित्र कैसा है, आपका व्यवहार कैसा है, आपने अपनी जिंदगी को किस तरह से जिया है। मान्यवर, एक ही बात याद रखना, जीवन में चरित्रवान बनो, आचरणवान बनो, ऐसा जीवन बनाओ, ऐसी जिंदगी बनाओ कि लोगों के एक होती है प्रशंसा और एक होती है प्रतिष्ठा। ध्यान रखना, प्रशंसा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। प्रशंसा तो हमारे फिल्मी हीरो हीरोइन को भी मिल जाया करती है। प्रशंसा तो आदमी कहीं भी प्राप्त कर सकता है। प्रशंसा में क्या रखा है? प्रशंसा पाली तो कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया। बड़ा काम तो तब होता है जब प्रशंसा नहीं, आदमी प्रतिष्ठा को पाया करता है। प्रतिष्ठा बहुत बड़ी हुआ करती है। विचार करना है आपको, प्रतिष्ठित लोगों के मंदिर बनते हैं, प्रतिष्ठित लोगों के नाम अमर रहा करते हैं। प्रशंसा में क्या है? प्रशंसा आज है, कल बुराई मिलने लगेगी, लेकिन प्रतिष्ठाएं कभी नष्ट नहीं हुआ करती हैं।
रसिक सेठ एक प्रतिष्ठा कमा करके गए इस धरती से। धन तो सब कमा लेते हैं मेरे भाई, पैसा कमाना बड़ी बात नहीं है। इज्जत कमाओ दुनिया में तो तुमने जीवन में कुछ कमाया है। पैसों का ढेर लगाने से थोड़ी जिंदगी में कुछ हुआ करता है। इज्जत को कमाने का प्रयास करिए। आपको देखकर लोग अपना आसन छोड़कर खड़े हो जाएं तो समझना हमने प्रतिष्ठा प्राप्त कर ली है। आपको देखकर लोग हाथ जोड़ें या ना जोड़ें, अरे अदब से जिसकी नजरें झुक जाएं तो हमने प्रतिष्ठा अर्जित कर ली है। जिसका नाम लेने से लोग गर्व महसूस करें तो समझना वो व्यक्ति प्रतिष्ठित हुआ करता है। ऐसा प्रतिष्ठित परिवार जिसने बहुत जीवन में प्रतिष्ठाएं पाई, अपना स्थान बनाया समाज में, मैं उनके ही उस कृत्य का आज मैं कोई बड़ा भारी गहरा प्रवचन करने वाला नहीं हूं, लेकिन एक जरूर कह सकता हूं कि एक आदमी ऐसा होता है जो पूरी दुनिया की सोच बदलने की ताकत रखा करता है, पूरी दुनिया का चिंतन बदलने की ताकत रखता है, पूरी दुनिया को बदलने का हौसला अपने अंदर रखा करता है। क्या था उनके पास? कोई नहीं, पूरे परिवार में इकलौती संतान, लेकिन जीवन में कितनी ऊंचाइयां उस व्यक्तित्व ने पाई। इतना ऊंचे, इतना ऊंचे, अरे देखा तो इतना गरीबी देखी, इतनी गरीबी देखी, और फिर पाया तो इतना पाया, इतना पाया, इतना पाया कि जिसके नाम से पूरे देश में जगह जगह इतिहास गवाही बनकर के खड़ा हुआ है, जिसके चारित्र को लेकर जिन्होंने मुक्त हस्त से दान दिया, दान ही नहीं दिया है, एक छोटे से व्यापार को बहुत बड़ा उद्योग बना देना एक सबके बस की बात नहीं हुआ करती है। ऐसा चरित्र उन्होंने बनाया, ऐसा जीवन उन्होंने अपने जीवन में जिया। मान्यवर, निवेदन करूंगा, मेहनत करो जीवन में, मेहनत कभी बेकार नहीं हुआ करती है। कुछ ना कुछ तो आदमी को करना ही पड़ेगा। बैठे बैठे दिन नहीं बदला करते हैं। जो लोग किस्मत के भरोसे होते हैं ना, ध्यान रखना, मैं तो कहता हूं ये किस्मत शब्द आ कहां से गया इस दुनिया में। जो किस्मत के भरोसे बैठे हैं ना, वो अपनी काबिलियत की हत्या अपने हाथों से कर दिया करते हैं। ध्यान रखना, किस्मत से दुनिया में कुछ नहीं मिला करता है। यदि किस्मत से सब मिल जाए तो फिर मेहनत का कोई मूल्य नहीं हुआ करता है। अरे मेहनत में तो वो दम हुआ करती है जो आदमी को किस्मत बदलने में भी सार्थक और सफल हो जाया करती है। मेहनत जीवन में होना चाहिए। किस्मत के अंधेरों को कोसने से कोई फायदा नहीं है। मेहनत की दिया जलाओ, मेहनत की मोमबत्ती जलाओ, अंधेरा अपने आप हमसे दूर भाग जाएगा। मेहनत करो, ये मत सोचो कि अब से हमसे कुछ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? होगा भाई, करना चाहो तो दुनिया में सब कुछ हुआ करता है। करना पड़ेगा आदमी को। बैठे बैठे दुनिया में कुछ नहीं मिला करता है।
कुछ करो जीवन में। एक छोटी सी बात कहता हूं कि एक घर था, उसमें पांच सात लोग रहते थे, भाई भाई रहते थे, बड़े निठल्ले निकम्मे, जिंदगी में कुछ कमाया नहीं, जिंदगी में कुछ मेहनत नहीं की, यहां वहां से जो मिला खा लिया, जैसे हो गए दिन गुजार दिए, वक्त गुजार दिए, सांसों के लिए जिए। ये जिंदगी को समझना है। सातों भाई बड़े निकम्मे थे। एक दिन संयोग से बड़े भाई की शादी हो गई। संयोग से, निकम्मों की शादी कहाँ होती है मेरे भाई, कुछ करना पड़ता है, फोकट में थोड़ी बीवी मिल जाती है। हो गई शादी, बड़े खुश हुए सब भाई कि भाभी आ रही, भाभी आ रही, भाभी आ रही है, अब हमको कुछ करने की जरूरत, बनी बनाई रोटी मिलेगी, बना बनाया भोजन मिलेगा, हमें कुछ करना नहीं है, बहुत सारा दहेज लेकर के आएगी। अब तो थोड़ा बहुत करते थे वो भी करना बंद करेंगे, आराम से खाएंगे पिएंगे सोएंगे। भाभी आई, जैसे ही उसने देखा कि यहां तो कोई भी कुछ नहीं करता इस घर में, जो देखो वो खाता पीता है सोता है। धीरे धीरे उसकी अंगूठी बिक गई, उसका कंगन बिक गया, उसकी चैन बिक गई। अरे मेरे भाई, कुएं से भी पानी नहीं निकालोगे ना तो एक दिन वो कुआं भी सड़ जाता है, बर्बाद हो जाया करता है। कुछ तो स्रोत होना चाहिए, कुछ तो आ, आ, आदमी की आजीविका के स्रोत होना चाहिए। भाभी ने बेच बेच कर खिलाया। एक दिन भाभी ने कहा, एक बात ध्यान रखो, सातों भाई इस घर से बाहर निकलो। ध्यान रखना, जीवन में यदि उपयोगिता नहीं है ना तो सगा बाप भी बेटे से प्यार नहीं करता है, और यदि उपयोगी बन करके रहते हो तो पूरा मोहल्ला तुमसे प्यार करने को तैयार हो। उपयोगी रहो, निठल्ले मत बनो, खाली मत बैठो। जो है ऐसा मत बोलो कि ठीक है कट जाएगी जिंदगी, हो जाएगा जीवन, हम शांति से जिएंगे। नहीं नहीं, शांति नहीं। आदमी बूढ़ा उस दिन नहीं होता जिस दिन अस्सी साल का हो जाता है। आदमी बूढ़ा उस दिन हो जाता है जिस दिन सोच लेता है कि हमको अब कुछ करना नहीं है, बैठे बैठे खाना है और दुनिया से विदा। वो बूढ़ा आदमी है जिंदगी में। जवान बने रहो। मैं तो कहता हूं जब तक ऑक्सीजन और वेंटिलेटर ना लगे तब तक अपने को बूढ़ा मत समझना, ध्यान रखना। अभी से काहे को बूढ़ा समझ रहे अपने को? अभी से बूढ़ा, अभी तो हाथ पैर चल रहे हैं ना, अभी तो बहुत कुछ कर सकते हो ना, आकाश की ऊंचाइयों को प्राप्त कर सकते हो ना, आप बहुत जीवन के सपनों को साकार कर सकते हो ना। क्यों हार करके बैठ गए, क्यों थक गए हम अपने जीवन में? ध्यान रखना, बेटा कौन होता है? जो बाप की छोटी सी दुकान को मॉल बना देता है, वो बेटा हुआ करता है। बेटा कौन होता है? जो बाप ने मॉल बनाया है उसको ब्रांड बना देता है, वो बेटा हुआ करता है जीवन में। ऐसा नहीं कि बाप ने कमाया, अपन बैठ के खाए और दुनिया से चले गए। ऐसी जिंदगी मत जियो। जीवन के अंत समय तक काम करिए, जीवन के अंत समय तक ऊंचाइयों पर पहुंचने का प्रयास करिए, अपनी जिंदगी को बहुत महान बनाने का प्रयास करिए। एक बात बताऊं, धीरूभाई अंबानी के पास क्या नहीं है पैसा, फिर क्यों कमाता है उनका परिवार? टाटा बिरला के पास क्या नहीं, वो क्यों कमाते हैं? क्या चाहिए उनको? वो भी जिंदगी भर बैठ के खा सकते हैं, उनके पास भी पैसा है, उनके पास भी नौकर चाकर हैं। एक पीढ़ी तो क्या, दस दस पीढ़ी भी बैठ कर खाए तो भी पैसे की कमी। एक आदमी से मैंने पूछा, भाई क्या करते हो? बोले कुछ नहीं, इतना कमा लिया है कि आराम से जिंदगी कट जाएगी। मैंने कहा पागल हो गया है क्या? इतना ही कमाने के लिए तेरा धरती पर जन्म हुआ था क्या? इसी के लिए तो इस धरती पर आया था? बोले महाराज क्या करना है, ज्यादा पैसा कमाकर क्या करूंगा, मेरा खर्च चल रहा है ना, मुझे शांति मिल रही है ना। मैंने कहा पागल हो गया है, ऐसा तो एक जानवर भी जिंदगी जी लेता है, सुबह रोटी खाता है, सो जाता है आराम से, शाम को मिलेगा फिर खाएगा फिर सो जाएगा। एक बात याद रखना, जब पूछा गया कि इतना पैसा होने के बाद भी आप पैसा क्यों कमाते हैं, तो मालूम है, बोले हमारे जीने के लिए तो हमारे पास बहुत पैसा है, लेकिन कई लोगों का जीवन हमसे जुड़ा हुआ है, उनके लिए भी हमें दौलत कमाना बहुत जरूरी हुआ करता है। हजारों की जिंदगी हमसे जुड़ी है, उनके लिए भी कुछ करना है। रसिक सेठ ने क्या किया, उनके कमा उनके खाने के लिए तो बहुत था, जरूरत ही नहीं थी रात दिन मेहनत करने की। उन्होंने किस लिए किया कि ना जाने कितने लोग इस धरती पर हैं जो अपना इलाज नहीं करा सकते, ना जाने कितने लोग इस धरती पर हैं जो पढ़ाई लिखाई नहीं कर सकते हैं, ना जाने कितने लोग इस धरती पर हैं जो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकते हैं। ध्यान रखना, ये अमीर लोग पैसा इसलिए कमाते हैं, उस पैसे से अपनी जिंदगी नहीं, भारत को मजबूत बनाने का प्रयास करते हैं, राष्ट्र को मजबूत बनाने का प्रयास करते हैं। आज यहाँ पर जो ग्यारह करोड़ रुपए की राशि दी गई, क्या जरूरत थी इनको देने की? नहीं। हजारों ग्यारह करोड़ लोगों को जीवन दान यहां से मिलेगा, ये उनके जीवन का सत्कर्म हुआ करता है। ये हमारे पुनीत जी वालन बैठे हैं, कश्मीर में जाकर स्कूल बनाया, क्या जरूरत है वहां जाकर के स्कूल बनाने की? अरे भाई, अपने देश के सैनिकों पर, उनके शहीद होने पर आंसू बहाना अलग बात हुआ करता है। अपने देश के सैनिकों को सम्मान देना अलग बात होता है, लेकिन उनके परिवारों को मजबूत बनाना ये कोई अलग सोच हुआ करती है दुनिया में। कश्मीर में जाकर स्कूल बनाए, सैनिकों के बच्चों के लिए स्कूल बनाए, जो पढ़ नहीं सकते हैं, जो शारीरिक रूप से विकलांग हैं, जो अपने बौद्धिक रूप से विकलांग हैं, उन सब के लिए ऐसा काम किया जा रहा है। मैं कह सकता हूँ ये परिवार जो कर रहा है, स्कूल बना रहा है, अस्पताल बना रहा है, जगह जगह धर्मशालाएं बना रहा है, मैं कह सकता हूँ सौ सौ मंदिर बनाने का जो पुण्य होता है वो एक इंसान के लिए जीवन देने का पुण्य उस परिवार के द्वारा वहां पर हो रहा है। कितना गुणगान इनका किया जाए, कह सकता हूं जब जब भगवान महावीर का नाम आता है, राजा श्रेणिक का नाम आता है, जब जब ऋषभ देव का नाम आता है, भरत चक्रवर्ती याद किए जाते हैं। और 21वीं सदी में जब जब धर्म का नाम आएगा, रसिक सेठ दुनिया में याद किए जाएंगे। ऐसा मुक्त हस्त से उन्होंने सब कुछ किया है जीवन में। मान्यवर, आपको सोचना है, जिन्होंने पैसों को महत्व नहीं दिया, मानवता को महत्व दिया, इंसानियत को महत्व दिया। पैसे वाले तो हजारों हैं दुनिया में, कोई कमी नहीं है पैसों की। नासिक में भी बहुत सारे हैं, मुझे भी पसीना आ जाता है निकलवाने में, तो भी नहीं निकला करता है। कह कह के गला भी फाड़ते रहो, दूसरा देता है तो ताली बजा देते हो, अपनी तिजोरी का नंबर आता है, चाबी खो जाती है तुम्हारी। ध्यान रखिए, विचार करना बहुत कठिन काम है देना। मान्यवर, एक बहुत बड़ी चीज हमारी समाज को प्राप्त हुई है, एक बहुत बड़ी अमूल्य वस्तु हमें प्राप्त हुई है जैन समाज को। मुझे गर्व है इस समाज पर, मुझे गौरव है इस समाज पर, मैं इठलाता हूं इस समाज पर, क्योंकि ये समाज वो समाज है, इसलिए नहीं कि पैसे वाली है, पैसे वाले तो दूसरे समाज के भी लोग होते हैं, क्या दिक्कत है, उनके पास भी पैसा है। इसलिए नहीं कि तुम्हारे पास पढ़ाई ज्यादा है और समाज के लोग भी पढ़ाई करते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं हुआ करती है। और इसलिए भी इस समाज पर मुझे गर्व नहीं होता कि तुम्हारे पास स्टैंडर्ड है और समाजों के पास भी है, कोई तुम अलग से पैदा नहीं हुए इस धरती पर। लेकिन इस समाज पे गर्व मुझे तब होता है कि जो दुनिया की किसी समाज के पास, धर्म के पास नहीं, वह भगवान महावीर के वंशजों के पास हुआ करता है। क्या है पैसा, विद्या, ज्ञान? नहीं, ये तो सब कमा लेते हैं, सबके पास होते हैं। हमारी समाज के पास यदि सबसे बड़ी कोई ताकत है, इस समाज को सबसे बड़ी औकात यदि कोई मिली है, इस समाज को सबसे बड़ी चीज हट करके जो मिली है, तो ध्यान रखना हमारी त्याग और हमारी तपस्या दुनिया में सबसे बड़ी ताकत हुआ करती है। जो त्याग जैनों के पास है वो त्याग कहीं दिखाई नहीं देता है। ये छोटी छोटी बालिकाएं एक एक महीने तीस तीस दिन के उपवास किया करती हैं, एक एक महीने के महिलाएं उपवास। ये जानवी जो यहाँ बैठी है चिड़िया, दस दिन के उपवास, पर्युषण के उपवास, निर्जल उपवास करने की साधना, ये किसके पास है? ये त्याग, ये तपस्या, ये संयम दुनिया में किसी के पास नहीं हुआ करता है मान्यवर। इसलिए इस धर्म के त्याग तपस्या पर हमें गर्व हुआ करता है। हमारे पास आचरण है, हमारे पास चरित्र है। जैन धर्म पैसों से नहीं जी रहा है। अरे जैन धर्म तो वह धर्म हुआ करता है जिसके पास एक चिंतन है कि आदमी में ही चेतना नहीं होती है, यहाँ पेड़ पौधों में भी जीवन हुआ करता है। वह चिंतन जैनियों के पास है। ये वो देश है जहां जैनों के पास इतना बड़ा बलिदान, इतना बड़ा त्याग, इतनी बड़ी तपस्या कि जहां सूरज ढलते ही रसोई घर बंद हो जाते हैं और जब तक सूर्योदय ना हो हमारे रसोई घर नहीं खुला करते हैं। यह जैनियों की पहचान हुआ करती है। कितना चरित्र को हमने पहचान बनाया, चोटी को पहचान नहीं बनाया, तिलक को पहचान नहीं बनाया, पेंडल को पहचान नहीं बनाया, हमने पहचान बनाया अपने चरित्र को। जब मैं वहां गया, हरिद्वार ऋषिकेश में मैं गया, वहां जाकर के गंगा के किनारे त्रिवेणी घाट पर जब हमारे प्रवचन हुए, वहां जब प्रवचन किया, एक संत बोले कि आओ महाराज गंगा में स्नान कर लो। तो हमने कहा गंगा में स्नान, ये तो फंस गए भाई, नहाना आहाना तो जैनों में चलता नहीं है, जैन संत स्नान तो करते नहीं हैं। उन्होंने कहा गंगा में स्नान करो। है, हमने कहा गंगा में स्नान कैसे कर सकते हैं? बोले आपको तो करना पड़ेगा, आप गंगा के तट पर आए हो, क्या जैन लोग गंगा को नहीं मानते हैं? मैंने कहा जैन लोग तो गंगा को मानते हैं, है? तो बोले कैसे मानते हैं? मानते हैं तो इसमें स्नान करो। मैंने कहा कि हम स्नान नहीं करेंगे, लेकिन गंगा को बहुत मानते हैं, है? गंगा को क्यों नहीं मानेंगे? जानवी भी गंगा ही हुआ करती है। है? हमने कहा गंगा को तो हम मानते हैं। तो बोले इसमें स्नान क्यों नहीं करते हो? मैंने कहा देखो हमारे शास्त्रों में लिखा है गंगा जब हिमालय से गिरती है जाकर के, जिस गंगा का वर्णन शास्त्रों में है वह एक जिनालय से ऊपर आकर के गिरती है, मूर्ति का अभिषेक करती है। और जैन समाज गंगा का इतना सम्मान करता है, जो गंगा हमारे भगवान का स्पर्श कर लेती है उस गंगा पर हम पैर नहीं रखा करते हैं, उसे गंधोदक मान करके पूजा करते। एक संत जी मिले, बोले महाराज क्या आप सूरज को नहीं मानते हो? मैंने कहा क्यों नहीं मानता हूं, मैं तो सूरज को बहुत मानता हूं। बोले कैसे मानते हो? ना आप तो सूरज को अर्घ चढ़ाते, ना जल चढ़ाते हो, ना सूर्य नमस्कार बोलते हो। मैंने कहा हमारा तरीका थोड़ा सा अलग है। बोले क्या तरीका अलग है? मैंने कहा हम अर्घ चढ़ा के सूरज की पूजा नहीं करते हैं, हम जल चढ़ा के सूरज की पूजा नहीं करते हैं, गंगा का जल लिया और गंगा में डाल दिया, मैंने कहा ऐसी पूजा हम नहीं किया करते हैं। तो बोले कैसे आप सूर्य का सम्मान करते हो? मैंने कहा हम सम्मान करते हैं, सूर्य हमारा देवता है, सूर्य हमारा जीवनदानी जीवनदायी है, लेकिन हम इतना प्यार करते हैं सूरज से, जब वो सूरज छिप जाता है ना तो हम jaini अन्न जल का त्याग कर दिया करते हैं, और जब तक सूरज के दर्शन ना होंगे तब तक हम अन्न जल ग्रहण। ताली थोड़ी कम बज रही है, इसलिए बज रही है कि हमने ये वाली पूजा छोड़ दी है, ध्यान रखना। सूर्य नमस्कार, सूरज विदा हो जाए हमारा परमात्मा तो ना हम खाते हैं और ना पीते हैं, ध्यान रखें। वो होता है जैन संत का जीवन, जैन समाज का जीवन। यही निवेदन है। आज गर्व कर रहा है समाज पर लोग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि जितने देश की आर्थिक व्यवस्था जैन समाज संभालती है, मजबूत करती है, उतना दुनिया का कोई समाज नहीं कर पाया। मैं दूसरे समाज का अपमान नहीं कर रहा हूं, ध्यान रखना, लेकिन मैं अपने ये मत सोचना कि मैं अन्य समाज का बहिष्कार या अपमान की दृष्टि से देख रहा हूं। मेरे देश में तो चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, जैन हो, सिख, ईसाई हो, भारतीय है तो मेरे लिए सम्मान का पात्र हुआ करता है, इज्जत का पात्र हुआ करता है। ध्यान रखना, भगवान महावीर ऐसे व्यक्तित्व हुए जिन्होंने दुनिया में अपरिग्रहवाद का सिद्धांत दिया। एक पत्रकार बोले, आप नग्न क्यों रहते हो? मैंने कहा, इसलिए रहता हूं ताकि तू ना रहे, तू मत रहे भाई, मेरे कपड़े भी तू ले ले, आराम से तू अपनी जिंदगी जी। एक व्यक्ति बोला, महाराज समाज में शांति कैसे आएगी, कुछ शांति के लिए कोई काम करो। मैंने कहा, पागल तू छोड़, ये दिमाग मत लगा, शांति कैसे आएगी, तू शांत हो जा, पूरा देश अपने आप शांत हो जाएगा। हर आदमी दूसरों को शांत करने में लगा है, खुद शांत हो जा, दुनिया अपने आप जगत को सुधार दो। अरे तू सुधर जा, जगत अपने आप सुधर जाएगा। अपने जीवन का परिवर्तन लेकर के आइए, अपने जीवन में परिवर्तन लाने का प्रयास करिए। एक बात याद रखो, जीवन में उत्थान करना है, जीवन की अंतिम सांस तक हम खाली नहीं बैठेंगे, कुछ ना कुछ करते रहेंगे जीवन में, कुछ ना। मैं संत होकर भी बारह घंटे जगता हूं, उस बारह घंटे में आठ घंटे मेहनत करता हूं। मान्यवर क्यों? क्योंकि निठल्ला बैठ गया तो ये महफिल सजने वाली नहीं है, ये लोग आने वाले नहीं हैं। ध्यान रखिए, कुछ ना कुछ करो, करो, बिना करे जीवन में कुछ भी मिलने वाला नहीं। और कब करोगे? अभी नहीं करोगे, इस जन्म में नहीं करोगे तो क्या ये पूंछ लग जाएगी तब करोगे? दो सींग निकल आएंगे तब करोगे? चार पैर हो जाएंगे तब करोगे? अरे अभी करो, इसी वक्त करो। जो करता है वो जीवन में सब कुछ प्राप्त कर लिया करता है। मान्यवर, तो सात भाइयों को भाभी ने निकाल दिया, जाओ कुछ ना कुछ लेकर आओ, खाली हाथ मत लौटना घर में, नहीं तो घर में प्रवेश मिलने वाला नहीं है। ध्यान रखिए, गए सातों, जिंदगी में कमाया नहीं, हराम की खाई, फोकट की खाई, करें क्या, क्या ले सेना के लिए, सैनिकों के लिए क्या क्या काम वो कर रहे हैं, देश के लिए क्या काम वो कर रहे हैं। आने वाले समय में देखना, सेना का सम्मान तो सारी दुनिया करती है, एक दिन पुनीत दादा का सम्मान ये भारत की सेना करेगी, सारी दुनिया उसे देखेगी। ऐसा व्यक्तित्व, पहाड़ों पर, बर्फीली पहाड़ों पर जाना, वहां जा जाकर लोगों के घर बसाना। मैं कह सकता हूं, मैं तो केवल प्रवचनों से अपने जीवन, देश को मजबूत बनाने का प्रयास करता हूं, लेकिन ये तीनों मूर्तियां ऐसी हैं जो देश को अपने कृत्यों से मजबूत बनाने का प्रयास करती हैं। बहुत बहुत आशीर्वाद मैं उन्हें देता हूं। मैं मेरे पास आए, विवाह हुआ अभी अभी दोनों का, मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत आनंद हुआ। और इतना आनंद कि जानवी जो बेटी घर में उसकी मम्मी ने कह दिया अभी तेरी ससुराल है, बेचारी बोली ये भी ससुराल, मेरा घर, मेरे बाप का घर ही ससुराल। मैंने कहा चिंता मत कर, यदि मम्मी तुझे ससुराल कहती है तो ये pulak sagar तेरा मायका है, तेरा पीहर है, जब भी आएगी तो पीहर में पीहर की बहन बन करके आएगी। जीवन के सूत्रों को समझो, ये भावनाओं के संबंध हैं, ये संवेदनाओं के संबंध हैं, ये शब्दों के संबंध नहीं हुआ करते हैं। आज जो यहाँ पर लोग आ रहे हैं, अतिथि लोग आते जा रहे हैं, मंत्री जी आ गए क्या? आ गए क्या? छगन जी भुजबल, मुंबई में भी मेरी मुलाकात हुई चातुर्मास में, कहाँ छिपे बैठे हैं? इधर आओ। हाँ, और आज इस सभा में पधारे हैं, हॉस्पिटल के उद्घाटन में पधारे हुए हैं। आ जाइए, थोड़ा मैं भी तो देख लूं, बहुत दिन हो गए देखे हुए भाई। छुप छुप बैठे हो, जरूर कोई बात है, अपनी तो दूसरी मुलाकात है। मेरे मुंबई चातुर्मास में आप आए और आज भी वो स्मृतियां मुझे याद हैं। और कैसे वह गुलालबाड़ी में मेरा चातुर्मास हुआ और वहाँ, हाँ आइए, ये कुर्सियाँ आपके लिए लगी हैं, विचार करिए। और हमेशा राजनीति धर्मनीति का दामन थाम करके चली है और संत के चरणों में शीश झुकाने का छगन भुजबल अपना प्रणाम निवेदित करने जरूर पहुंचा करते हैं। व्यक्तित्व उनका जीवन अलग था। मैं चाहूंगा कि इस अवसर पर विराजे हैं, विराजे हैं। इस महान तीर्थ के उद्घाटन समारोह पर आज यहाँ पर धनपति भी हैं, राजनेता भी हैं, धर्मनेता भी हैं। और समोसरण क्या होता है? यही तो समोसरण हुआ कर। बोलना मुझे बहुत कुछ था, लेकिन समय की सीमा, काम बहुत बड़ा है, कोई भी जाएगा नहीं, ध्यान रखना। ये नहीं कि महाराज बोले और तुम चले गए। मैं चाहता हूँ, लोग मुझे बोलने की वजह से जानते हैं, मैं ज़्यादा बोलता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आज यहाँ पर हमारी प्यारी सी बहन चिड़िया है जानवी, वो भी अच्छा बोलती, बहुत अच्छा बोलती है। नहीं अभी ना बोलेगी, मुझे नहीं बोलना है, लेकिन बहुत अच्छा बोलती। मैं चाहूँगा कि आकर के दो शब्द यहाँ पर दोनों को बोलना है, घबराओ नहीं, आओ। तो बोलने में तो अपन सब माहिर हैं। जोरदार तालियों से उस बालिका का स्वागत। आइए और दो शब्द यहाँ पर वह रखेगी, मेरी इच्छा है, है ना। आइए करके जाए और एक दिन में ऐसा क्या कमा लें।
आइए परमा।
भाभी ने कहा यदि खाली हाथ आए तो तुमको भोजन पानी मिलने वाला नहीं। अरे भाइयों ने कहा बड़ी मुसीबत ले आए अपन, पहले ही अच्छे थे, कुछ जुगाड़ लग जाता था। भाभी तो कह रही खाली हाथ आए तो तुमको यहाँ आने की जरूरत। शाम हो गई, कुछ नहीं मिला निठल्लों को, खाली चले वापिस। छोटा वाला देवर था ना, उसने कहा यार कुछ नहीं मिला तो भाभी भी कुछ नहीं देगी आज खाने को, क्या किया जाए। रास्ते में क्या देखता है, एक मरा हुआ सांप डला था। बोले चलो कुछ तो मुंह दिखाएंगे भाभी को, चल करके मरा हुआ सांप लिया और चला आया, आ गया घर में। भाभी ने कहा क्यों रे क्या लाए हो? बोले हमें तो कुछ नहीं मिला, कमाया नहीं, ये पागल है जो मरा हुआ सांप लेकर के आया है। भाभी ने कहा कोई बात नहीं, अरे तुम छह से तो ये सातवां अच्छा है, गया था कुछ ना कुछ तो लेकर आया है, खाली हाथ तो नहीं लौटा है ना, कुछ तो लाया है। तो भाभी से देवर ने कहा कि भाभी जी इस मरे हुए सांप का क्या करूं है? बड़ा बोला जिंदा ही ले आता तो ये छह निपट जाते, मरा काय को लेकर के आया है, है? तो बोले मरे सांप का मैं करूं क्या? भाभी ने कहा कुछ नहीं, छत पे फेंक दे। लिया गया मरा हुआ सांप छत पे फेंका। भाभी ने छठवें सातवें नंबर के देवर को भोजन कराया, तू खा, इन छह को तो मिलने वाला नहीं है। अरे उसने कहा यार मरे मुर्दे लाओ तो खाना मिलता है, हमारा तो दिमाग ही नहीं चला, लगता है या तो हमारा दिमाग खराब या इस भाभी का दिमाग खराब है, मुर्दे को खाना खिला रही है। भय छक्कर के भोजन कराया। एक बार क्या हुआ, मरा हुआ सांप ऊपर डला था। अब भाभी ने कहा चलो कुछ तो किया है, कुछ नहीं से कुछ भला है, खाली तो नहीं लौटा है। दिक्कत क्या हुई, पूरे राजधानी में घोषणा हो गई, रानी का हार चोरी चला गया, रानी का नौलखा हार चोरी चला गया, जो भी ये हार ला कर देगा उसे लाखों रुपए का इनाम प्राप्त होगा। रानी का हार गया, पूरे राजधानी में चर्चा हो गई। हुआ क्या, एक दिन क्या देखती है वह भाभी, छत पर गई, जाकर देखती, देखूं तो ये सब क्या कर रहे हैं। जैसे ही छत पर गई, रानी का हार वहां पर पड़ा हुआ है। है? भाभी ने हार उठाया, अरे ये हार तो किसी रानी का लगता है, साधारण का तो नहीं हो सकता है, लेकिन ये हार आया कहाँ से? पता चला कि वो देवर जो मरा हुआ सांप लाया था, जैसे ही सांप ऊपर फेंका, ऊपर से एक चील उड़ते हुए जा रही थी, वह रानी का हार ली थी। जैसे ही मांस का टुकड़ा देखा, हार छोड़ा, सांप उठाया और भाग गई। काम कभी व्यर्थ नहीं होते हैं, ध्यान रखना। बात बहुत छोटी है, बात बहुत बड़ी है। हार छोड़ गई वह चील और ले गई रानी। अब भाभी ने कहा यार ये हार मैं रखूंगी तो फंस जाऊंगी, है पुलिस ले जाएगी मुझे उठाकर। देवर को लिया और लेकर के पहुंच गई राजा के पास। महाराज रानी का हार मेरे पास है, तेरे पास हार कैसे आया? बोले मुझे क्षमा करो, मुझे गलत मत समझना, मुझे नहीं मालूम ये हार कहाँ से आ गया, लेकिन मुझे लगता है ये हमारे घर के छत पर पड़ा हुआ हार था। तो बोले तेरे घर के छत पर कैसे आ गया? बोले लगता है मरा हुआ सांप गायब है और हार वहां पर पड़ा हुआ है, इसका मतलब कोई पक्षी उसे उठा करके ले गया। राजा ने कहा अच्छा मैं तुम्हें कोई दंड नहीं दूंगा, मैं तुम्हें कोई सजा नहीं दूंगा, तुमने ईमानदारी से हार लौटाया है, लो आज मैं तुम्हें पांच लाख रुपए का इनाम प्रदान किया करता हूं। राजा ने इनाम दिया। राय नाचने लगे सारे देवर एवर, मजा आ गया, मजा आ गया। भाभी ने कहा ज्यादा मजा लेने का मजा मत, प्रयास मत करिए, ये हार मिला है। बोले यार मरा हुआ सांप लाए तो पांच लाख मिले, यदि हम सब मिलकर मेहनत कर लेते आज कहाँ के कहाँ पहुंच गए होते। जिंदगी में कोई भी काम व्यर्थ नहीं होता है, जिंदगी में कोई भी काम बेकार नहीं हुआ करता है, कुछ ना कुछ आदमी को करना चाहिए। ध्यान रखिए, किस संस्कृति में हम पैदा हुए, किस सभ्यता में हमारा जन्म हुआ, कहाँ हम आए हैं, अपने मन से तो नहीं आए ना। तुमने पिछले जन्म में किसी से कहा था कि अगले जन्म में मुझे ये वाले मम्मी पापा मिले? नहीं कहा था ना। ये किस्मत से, तकदीर से मिला करते हैं, ध्यान रखना। आपने ये कहा था मेरा जन्म उस घर, इसमें तुम कर क्या सकते हो, क्या कर लोगे, तुम्हारा जन्म कहाँ होगा, कुछ नहीं कर लोगे। एक बात याद रखना, यदि आप इस कुल में पैदा हुए हैं, ये तुम्हारी मर्जी नहीं, ये ऊपर वाले की मर्जी है, उसने तुम्हें जैन कुल में पैदा किया है। ध्यान, उसकी मर्जी के अनुसार जिंदगी को जीने का प्रयास करिए। दो तरह का जीवन बना लीजिए, एक तो पूरी तरह किस्मत के भरोसे हो जाओ, या किस्मत को बिल्कुल दिमाग से निकाल के बाहर फेंक दो। हो जाओ किस्मत के भरोसे कि जो होना है होगा, हमको अब कुछ नहीं करना है, मिलेगा तो मिलेगा और नहीं मिलेगा तो ऐसे तो जिंदगी नहीं जी जाती है ना। इसलिए किस्मत को थोड़ी देर के लिए एक तरफ डाल दीजिए और मेहनत को आगे बढ़ाने का प्रयास करिए। जीवन में हर कुछ आदमी को प्राप्त हो सकता है, ध्यान रखिए। मान्यवर, यही कहूँगा कि ये जो नज़ारा यहाँ पर देख रहे हो, ये किस्मत का नहीं, ये मेहनत का नज़ारा है। ये मेहनत से पाया गया है और मेहनत से आज उसके बीच हम सब लोग बैठ करके यहाँ पर बैठे हुए हैं। कोई आदमी ऐसे ऐसे काम कर जाता है कि उसके बाद भी वहाँ हम सब एक साथ एक छत्र पर बैठ करके उनके गुणगान किया करते हैं। लोगों ने कहा कि महाराज आप संत हैं, आप श्रावक का गुणगान क्यों कर रहे हैं, गृहस्थ का गुणगान क्यों कर रहे हैं? मैंने कहा क्यों नहीं करूँगा, अरे राजा श्रेणिक भी तो एक गृहस्थ था ना, और जब राजा श्रेणिक का पुराण लिखा गया तो किसी राजा ने नहीं लिखा, वो किसी संत ने राजा श्रेणिक का पुराण लिखा है। राम का पुराण किसी राजा ने नहीं लिखा, रामायण कोई संत लिखा करते हैं, और महाभारत कोई ग्रस्त नहीं लिखा करता है, कोई संत लिखा करता है। तो कौन कहता है कि संत ग्रस्तों का गुणगान नहीं कर सकते? संत तो ग्रस्तों पर बड़े बड़े ग्रंथ लिख सकते हैं। लेकिन आज के मैं लोगों से इतना कहना चाहता हूँ कि तुम अपने जीवन में, महिलाओं से मेरा निवेदन है, चंदन वाला ना बन सको तो कोई बात नहीं। चंदन वाला का मार्ग बड़ा कठिनाई का है, संघर्षों का है, कटघरे में बंद होने का है। चंदन वाला ना बन सको तो कोई बात नहीं, रानी चेलना बन जाना, धर्म की प्रभावना अपने आप हो जाएगी। महलों में रहकर भी धर्म होता है और जेल में रहकर भी धर्म हुआ करता है। कुछ ऐसा करो, राजा श्रेणिक बन जाओ, मत बनो ऋषभ देव, राजा श्रेयांश बन करके खड़े हो जाओ तो भी जीवन हमारा सार्थक और सफल हो जाता है। अस्पताल के इस महायज्ञ में हमको यहाँ आने का जो अवसर प्रदान किया, छोटी माँ, इन्हें ताई कहो तो ताई जमता नहीं अपने को, माँ जमता है। माँ में शहद होता है, माँ में ममता होती है, माँ में हृदय होता है, माँ में भीतर का वात्सल्य का सागर लहराया करता है। मैं आपसे निवेदन करता हूं, अपने घरों में मम्मी कहना छोड़ दीजिए, अपने घरों में माँ कहना शुरू करिए। जीवन का आनंद ऐसा बरसेगा, ऐसा आनंद। माँ कहो, हमने सभ्यताएं छोड़ दी, अपने शब्द छोड़ दिए, माँ कह करके बुलाओ, पति को पति मत कहो। नहीं, वो तो हम पति कहेंगे जिंदगी में, ध्यान रखना, पति को पति नहीं। जैसे महारामायण महाभारत देखिए ना, कैसे प्यार से बुलाते हैं, हे आर्य पुत्र। कौन बोला? हम बोलेंगे तो पत्नी कहेगी ज्यादा नौटंकी मत कर, जो कह रही है वो ही कह, ध्यान रखना। विचार करिए, मां शब्द में सब कुछ समाया है, एक अक्षर है मां। लेकिन मैं कहता हूं कि मां शब्द का एक अक्षर, मां का एक अक्षर किसी विश्वविद्यालय से कम नहीं हुआ करता है। ध्यान रखिए, किस्मत वाले हो तुम कि तुम्हारे पास मां है, ध्यान रखना।
धन दौलत से कुछ नहीं होता, माँ से बड़ी संपदा दुनिया में कोई दूसरी नहीं हुआ करती है। एक माँ ही तो है जो पूछती है तूने खाना खाया, एक माँ ही तो है जो पूछती है तुझे बुखार तो नहीं है, एक माँ ही तो है जो पूछती है तू बीमार तो नहीं है, एक माँ ही तो है जो पूछती है बेटा घर क्यों नहीं। मैं एक बात कह के थोड़ी सी पांच मिनट बोल दूं, है ना। एक सेठ था मुंबई में, मेरे दर्शन को आया, प्रणाम किया मुझे। मैंने सेठ से पूछा कि सेठ बड़े दुखी दिख रहे हो। बोले क्या करूं महाराज। मैंने कहा सेठ जी खाना खा लिया? बोले खाना? उसकी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कहा इतने बड़े पैसे वाले, मैंने ऐसा क्या कह दिया? मैंने ये तो पूछा कि भोजन कर लिया क्या? तो बोले महाराज इतने बरसों के बाद आज पहली बार किसी ने पूछा कि तुमने भोजन कर लिया क्या। मैंने कहा क्यों? तुम्हारा परिवार, तुम्हारी माँ, तुम्हारी पत्नी? पत्नी इस दुनिया में नहीं है, माँ मुझे छोड़कर चली गई है। वो जब से मेरे बच्चे हैं, यूं तो चार बच्चे हैं, लेकिन आज तक किसी बहू ने मुझे ये नहीं बोला कि दादाजी पिताजी खाना खा लो। जब माँ थी ना तो दस बार फोन करती थी, जल्दी आ, खाना नहीं खाना है। मैं कहता था दुकान बहुत चल रही, अभी नहीं आना, दुकान छोड़ खाना खा। मैं जरा बीमार हो गया तो माँ रात रात जगा करती थी। लेकिन महाराज जब से ये दोनों गए हैं तब से आज तक मेरी बहू ने नहीं पूछा कि तुमने भोजन किया या। हाँ कमी कुछ नहीं है, भोजन बना के रख देती हैं, लेकिन पूछने वाला कोई नहीं है। एक बात ध्यान रखना, जिस दिन माँ बाप नहीं रहेंगे ना, उस दिन पता चलेगा कि माँ बाप की कीमत क्या हुआ करती है दुनिया में। आज रहते रहते हमें कुछ पता नहीं चलता। नारायण कृष्ण अपने शयन कक्ष में थे, रुक्मणी गई, दूध का गिलास रोज दिया करती थी। एक दिन रुक्मणी नहीं जा पाई, नहीं जा पाई, ऐसे कैसे हो सकता है? पत्नी थी, धर्म पत्नी थी। नारायण कृष्ण सुबह सुबह उठे और रुक्मणी से कहा कि रुक्मणी, तुम्हें मालूम है ना कि रोज सुबह मैं दूध पीता, रोज रात में दूध पीकर सोता हूं, कल रात तुमने दूध नहीं दिया। रुक्मणी ने कहा कि कैसी बात करते हो नारायण, मैं और तुम्हारा ध्यान ना रखूं? देखो अभी भी तुम्हारे सिरहाने पर दूध का गिलास रखा है, तुम्हारी नींद लग गई थी, मैंने जगाया नहीं कि सो रहे हैं तो डिस्टर्ब क्यों करूं, रख के चली गई दूध कि जब उठेंगे तो पी लेंगे। कृष्ण ने कहा कि रुक्मणी, एक दिन तुमने मुझसे पूछा था ना कि पत्नी के प्यार और माँ के प्यार में क्या अंतर हुआ करता है, आज उत्तर मिल गया तुमको। बोले क्या उत्तर? अरे माँ भी तुम्हें दूध का गिलास देती, मैंने भी दूध का गिलास दिया। बोले रुक्मणी तुम नहीं समझ पाओगी, तुमने भी दूध का गिलास लाई और मेरी माँ यशोदा भी दूध का गिलास लाती, मगर दोनों में इतना अंतर था, पत्नी आती है सोता हुआ देखकर दूध का गिलास रख के चली जाती है, और मेरी मैया यशोदा होती ना तो जब तक मैं दूध ना पी लेता सारी रात गिलास लेकर बैठी रहती, जब तक कान्हा नहीं उठेगा, जब तक दूध ना पिएगा तब तक मैं सोने वाली। ये होता है माँ का हृदय जिंदगी में, ध्यान रखिए। पत्नी का प्यार और माँ का प्यार जमीन आसमान का अंतर हुआ करता है। मान्यवर, माँ बहुत महत्वपूर्ण होती है, इसलिए मैंने शोभा ताई में कभी शोभा ताई को नहीं देखा, हमेशा मैंने माँ के दर्शन किए हैं। ध्यान रखना, चौके में लोग देखते होंगे ना, अभी भी चैन थोड़ी पड़ रही है, मन तो वहीं वहीं भाग रहा है कि चलो भोजनशाला में पहुंचे, रसोई में पहुंचे, लेकिन माँ जैसी ममता, माँ जैसा प्रेम। ये बात अलग है कि माँ जब ज़्यादा पूछती है तो हमें गुस्सा आता है, ये बात अलग है माँ ज़्यादा केयर करती है तो हमें झुंझलाहट होती है। अरे तरस जाओगे उसके बाद जिंदगी में शब्द सुनने के लिए हजारों लोग मिल जाएंगे दुनिया में। एक पत्रकार ने मुझसे पूछा कि बताओ महाराज जन्नत कहाँ है? मैं pulak sagar ने कहा जहां मेरी माँ है वहां जन्नत है। ध्यान रखना, उससे बड़ा सुख कहाँ हुआ करता है। आपसे निवेदन है, ऐसा हृदय दुनिया में सबको प्राप्त नहीं हुआ करता है। जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी अपने पति की सुरक्षा में, अपने पति की सेवा में लगा दिया, जिसने जब तक रसिक सेठ जीवित थे शोभा ताई ने कभी घर के दरवाजे से बाहर नहीं निकली, एक एक पल छाया बन करके उनके साथ रही। ऐसा ध्यान रखना, जो केवल शब्दों से नहीं भावनाओं से समझ जाती है कि इनके अंदर क्या चल रहा है। अस्पताल में सेठ गए तो रात दिन जिसने एक कर दिया, अरे दुनिया के लिए तो बारह घंटे के दिन और रात होते होंगे, लेकिन उसने पूरी जिंदगी को दिन और रात बना करके उनके लिए समर्पित कर दिया। अपनी खुशियां छोड़ करके पति के साथ जीवन जीती रही। और है ऐसा कोई पति जो जीते जी अपनी पत्नी को कहे कि जो मौत के मुंह से निकालने वाली कोई सावित्री है तो शोभा ताई हुआ करती है, जो लेकर के उन्हें बाहर आ। ऐसा जीवन जियो, उनकी कठोरता को मत देखो, उनके हृदय को देखने का प्रयास करो। मैं समझता हूं, मैं जीता हूं, मैं उनके साथ हूं, देखता हूं किस तरह से जो शब्द मैं नहीं बोल पाता हूं उनके मन में वह प्रश्न और समाधान लौट करके आ जाता है। मैंने अपने जीवन में बहुत सी नारियां देखी, मगर ऐसा व्यक्तित्व मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा है। ये बेटी बैठी है, बहुत जितनी सुंदर दिखती है उतना ही सुंदर उसका व्यवहार है। और उन्होंने जब देखा कि एक जिनशरणम तीर्थ का निर्माण हो रहा है, सूरत में आई, उसने देखा कि महाराज कुछ और मेरी माँ कुछ परेशान है तीर्थ के लिए। कमरे में आई, बोले कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, जब तक ये बहन बैठी है मेरी माँ और मेरे भाई को कुछ मांगने की जरूरत नहीं है। और उसी समय उसने कहा तीर्थ पर जितना भी लगेगा मैं दूंगी। मालूम है वहाँ पर हमारे पुनीत जी बालन उद्योगपति और एक ऐसा व्यक्तित्व जो मुझे बड़ा लुभाता है, केवल धन पैसा रुपया ही नहीं कमाता है, वह लोगों की संवेदनाओं को भी समझा करता है, वह लोगों की भावनाओं को भी समझा करता है। शर्माता है तो ऐसा शर्माता है, ऐसा शर्माता है जैसे कश्मीर की कली भी शर्मा जाए देखकर, लेकिन उसका शर्माना देखकर उसे नाजुक मत समझ लेना, सारा पूना पुनीत दादा कह करके बुलाया करता है।